आप सभी लोगों का स्वागत है Maharaja Stud Farm के पार्ट टू में। पहले पार्ट में हमने आपको इस फार्म का बहुत ही बेहतरीन घोड़ा राम दिखाया था, जिसका बाप दाना घोड़ा है। इस घोड़े की उम्र साढ़े सात साल है और हाइट पैंसठ इंच है। इस घोड़े की कवरिंग फीस पिचहत्तर हजार रुपये है। जिस भी भाई को अपनी घोड़ी कवर करानी हो तो आप इन नंबरों पर कांटेक्ट कर सकते हैं। आगे इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे इस फार्म का दूसरा घोड़ा देवनाग और जानेंगे विष्णु भाई का छह साल का ये सफर और एक्सपीरियंस कैसा रहा।
बाकी सर लोगों को हम इस वीडियो के अंदर जो दूसरा घोड़ा दिखाने वाले हैं, क्या नाम है इस घोड़े का?
हाँ जी सर। इस घोड़े का नाम है देवनाग।
देवनाग।
नाग।
नाग।
हम्म।
और देवनाग का सर बाप कौन है?
देव, द फेमस स्टेलियन देव।
देव घोड़ा, ओके। और माँ की बात करें सर?
माँ इसकी है कोहिनूर ब्यूटी करके।
कोहिनूर ब्यूटी।
कोहिनूर ब्यूटी।
तो वो किसके पास में है सर माँ?
वो राजस्थान में है।
राजस्थान में।
हाँ।
तो अभी है प्रेजेंट में सर?
हाँ है।
कितने साल की होगी सर माँ लगभग?
नौ साल की होगी, आठ नौ साल।
नौ साल के करीब।
हम्म।
तो अगर इसकी उम्र की बात करें सर, उम्र में कितना हो गया ये?
ये छः साल का हुआ है।
छः साल का।
हाँ।
और हाइट?
हाइट सिक्सटी नाइन है इसकी।
सिक्सटी नाइन है।
हाँ।
और मार्किंग में बात करें सर?
मार्किंग में लक्ष्मी कदम है, आगे के दो पैर और ब्लेज है उसके।
लच और कलर क्या है सर?
कलर उसका महुआ है।
तो सर घोड़ा क्यों लेके आए? लक्ष्मी कदम था इसलिए लाए, या ब्रीडिंग के हिसाब से लाए, या फिर देव का एक रिजल्ट चाहिए था इसलिए लेके आए?
नहीं प्रदीप भाई कैसा था तब मैं नया था, तो इसके माँ और बाप दोनों ऑल इंडिया चैम्पियन है।
हम्म ओके,
देव तो सब जानते ही है, और कोहिनूर ब्यूटी भी सब इंडिया के सब शो जीती हुई है, और वो डायरेक्ट हंसराज वरकाणे की थी, और उसकी हाइट भी पैंसठ की है।
बिल्कुल सर। हम्म ओके, बिल्कुल।
तो माँ और बाप सही अच्छे थे तो उसकी पेडिग्री अच्छी रहेगी, इस हिसाब से मैंने जब तब चार महीने का बच्चा ही लेके आया था मैं।
चार महीने का?
हाँ, चार महीने का बच्चा लेके आया था।
ओके,
तब मैं नया था और दोस्तों ने बोला ऐसे भी, और मेरे को इतना ही मालूम था तब इसकी माँ बाप अच्छे हैं तो ये अच्छा बनना चाहिए, तो तब मैं उसको लेके आया था।
बिल्कुल। तो सर जैसे जब आप नए थे तो कैसे घोड़े लेते थे?
हाँ जी।
यानी कि किसी दोस्त से पूछ के कि भाई ये अच्छा है क्या, उसने बोला कि भाई हाँ अच्छा है ले ले, तो ऐसे ले लेते, कैसे लेते थे घोड़े यानी कि?
हाँ, शुरू शुरू में तो दोस्त जो बोलते थे ऐसे ही लेते थे, फिर धीरे धीरे जैसे जैसे एक्सपीरियंस हुआ तो अपने हिसाब से लेने लगे।
हम्म तो कितने टाइम बाद अपने हिसाब से लेने लगे?
एक आध साल के बाद, एक एक दो साल के बाद।
एक एक दो साल के बाद। फिर एक दो साल में ऐसा कुछ गड़बड़ हुआ अपने साथ में?
हाँ, बहुत प्रदीप भाई इसमें क्या रहता है, घोड़ा मार्केट में आपको ट्यूशन फ़ी देनी पड़ती है।
ट्यूशन फीस कैसे यानी कि?
मतलब कि जो दोस्तों को ट्यूशन आप जिस जिनसे लेते हो तो उनसे फीस तो देनी पड़ती है, तो जो उंगली करते हैं, पर मैं लकी था थोड़ा, तो मैं मेरे को भी ट्यूशन, मैं लकी इसलिए था कि चार महीने का बच्चा ला, अभी सिक्सटी नाइन मेरे पास खड़ा है, तो मैं नसीबदार निकला इसमें।
बिल्कुल। हम्म हम्म
नहीं तो चार महीने के बच्चे आप जो गैसिंग करे हो, और सबसे बढ़िया बात ऐसी है कि ये जो घोड़ा है वो ब्रीडिंग में वो जो है उससे बढ़िया बच्चे दे रहा है।
तो मतलब कि उसका एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बच्चे आ रहे हैं।
यानी कि बोल सकते हैं कि चार महीने का जो लेके आए थे वो लेके आए थे वो मेहनत यानी कि बेकार नहीं गई है।
हाँ नहीं गई, बेकार, डेफिनेटली बेकार नहीं गई है।
बाकी सर राम में और इस देवनाग में क्या फ़र्क है? क्या लगता है आपको?
राम में ब्यूटी कूट कूट के भरी है प्रदीप भाई।
हाँ हाँ। और राम मेरे को लगता है बेचारा राम की तरफ़ बिल्कुल सीधा साल।
हाँ। और देवनाग में स्ट्रक्चर है, क्योंकि देवनाग में दो ब्लड है, जो दे, देवड़ी लाइन का है और वरकाणा का है।
हाँ। हाँ हाँ। बिल्कुल।
तो दोनों हैवी बोन स्ट्रक्चर वाले मीन्स लाइन ब्लड लाइन है वो।
हम्म हम्म।
तो उसमें दोनों के हिसाब से उसको हैवीनेस ज़्यादा है। मगर उसकी माँ जो थी वो हैवीनेस के साथ साथ ब्यूटी भी बहुत थी उसमें।
बिल्कुल।
तो अभी जो और इसकी सबसे बड़ी खासियत ये है कि देवड़ी लाइन में ज़्यादातर काले बच्चे देता है।
काले बच्चे।
काले दे देवड़ी लाइन में का या कुमेद रहते या महुए रहते।
बिल्कुल।
ये खुद महुआ है, मगर काली गोड़ियों पे काले ही बच्चे देता है, क्योंकि उसकी माँ काली थी।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
तो उसके
कि जैसे आपके फार्म पे सर कितने बच्चे खड़े हुए हैं इसके अभी?
इसके मेरे पास आठ बच्चे खड़े हुए, आठ बच्चे खड़े हुए।
आठ बच्चे खड़े हुए हैं। तो जैसे ये घोड़ा सर सिक्सटी नाइन हाइट में है तो जब आप लेके आए थे चार महीने का बच्चा तब तो मेरे को लगता है कोई हाइट का क्रेज होगा नहीं।
हाँ जी। नहीं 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 नहीं। मीन्स के अभी इसमें क्या रहता है घोड़ा मार्केट में प्रदीप भाई एक चीज़ है कि इंडिविजुअल बंदे की इंडिविजुअल चॉइस रहती है।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
जैसे पंजाब हाइट में मानता है तो कुछ और लोग को ब्यूटी विथ हाइट चाहिए और ब्यूटी विथ हाइट मिल जाए तो सोने पे सुहागा जैसी बात है।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
और कुछ को एक प्योर कंफर्मेशन चाहिए, जैसे लोग बोलते हैं कि भाई बासठ का घोड़ा ही ओरिजिनल है।
हम्म हम्म।
तो मारवाड़ी घोड़ों में ओरिजिनलिटी जैसी कुछ चीज़ ही नहीं रही, क्योंकि अपने देश में बाहर के लोग बहुत सारे लूटपाट करने आए तो उसमें अपनी हिस्ट्री सब लेके गए चले गए।
हम्म हम्म।
लास्ट में अंग्रेज़ लोग आए तो अपने पूरे देश का जो हिस्ट्री थी वो सब उन्होंने बिगाड़ दी।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
तो सा, ये साथ साथ में मारवाड़ी घोड़ों के साथ भी ऐसा हुआ है।
बिल्कुल।
तो एग्जैक्ट मारवाड़ी क्या था तो अपने सब अभी मैं मेरे पास मेरी दुकान में जो माल है तो मैं बोलूँगा यही एग्जैक्ट मारवाड़ी था।
बिल्कुल सही कह रहे हो।
तो सब अभी मार्केट में यही चल रहा है, जिसकी दुकान में जो माल है वही ओरिजिनल।
दूसरे के पास डुप्लीकेट है।
हाँ दूसरे के बाद डुप्लीकेट। और अपना क्या है, अपने हाइट वाले भी बच्चे मेरे पास है, कंफर्मेशन वाले भी है और हाइट विथ कंफर्मेशन भी है। तो किसी को बासठ का चाहिए तो भी अपने पास है और अड़सठ का चाहिए तो भी अपने पास है।
तो भी अपने पास है। ये तो वही वाली बात है कि भाई एक दुकान है जूते की, उसके अंदर सौ रुपए का भी जूता है, दस हज़ार का भी है।
हाँ हाँ वही है,
कौन सा तुमको लेना वो तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है।
सही बात है।
भाई सर, इस घोड़े की भी कवरिंग बाहर चालू है या अब वीडियो के बाद हो जाएगी?
नहीं अभी तक नहीं थी प्रदीप भाई, क्योंकि मैं पहले मेरे घर पे होम ब्रीडिंग करने को मानता हूँ।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
पर आपके विजुअल से अभी इस ये चालू करेंगे अपने।
तो क्या फीस रहने वाली है सर इस घोड़े की?
उसकी पहली पचास गुड़िया जो आएगी उस पर अपने डेढ़ लाख फीस रखेंगे।
डेढ़ लाख रुपए।
फिर उसके रिजल्ट आने के, रिजल्ट तो मेरे पास है, मेरे को मालूम है कि क्या रिजल्ट देता है।
मेरे को लगता है कि घोड़ा भी है और सैंपल के तौर पे आठ रिजल्ट भी है।
हाँ आज भी रिजल्ट भी है। और मैं मेरे फार्म में सब मेरे पास जितने मैंने आपको अब बताया अगले वीडियो में कि मेरे पचास जानवर मेरे होम ब्रीड ही है, अस्सी में से तीस ही मैं बाहर से ख़रीद के लाया था।
हम्म
तो मैंने छः साल तक वेट करा है प्रदीप भाई, वैसे रात में कुछ होता नहीं है।
बिल्कुल। हम्म
तो इसने जो ब्रीड करा है, जो भी बंदे लोग आते हैं देखने के लिए, तो अभी सारंग मेरा चला गया है, तो सब भी जो भी दोस्त लोग आते हैं वो बोलते हैं कि सारंग की कमी पूरी करने के लिए आपके वहाँ आया है, क्योंकि उसके लेवल के ही बच्चे दे रहा है।
हम्म हम्म बिल्कुल। बाकी सर हम जैसे बात करें इसके बच्चों के बारे में, है ना, आपके फार्म पे कितने बच्चे खड़े इसके?
हाँ जी, इसके आठ बच्चे खड़े हैं।
आठ बच्चे खड़े हैं और लगभग मेरे को लगता है पाँच छः बच्चे की वीडियो मैंने भी बनाई है कि चलो भाई लोगों के थोड़े से विजुअल तो दिखाएं।
हाँ जी, हाँ हाँ बनाए,
ऐसे बोलते हैं कि चमत्कार को नमस्कार है।
सही है, सही है,
अगर एक हम मुंह से बोलते रहे भाई ये तो बहुत खतरनाक बच्चे देता है तो कोई भरोसा नहीं करेगा, पर हम लगता है कि लोगों को दिखाएंगे तो लोगों को यकीन होगा।
सही बात है।
अब जैसे बात करें हम घोड़े के कान की और आप बच्चे के कान लोग देखेंगे तो लोगों को पता लग जाएगा कि भाई क्या दे रहा है।
हाँ जी, क्या दे रहा है।
तो सर आपके पास में कितने क्या इसके बच्चे खड़े हुए हैं और कितनी कितनी उम्र के इसके बच्चे हैं?
सबसे बड़ा बच्चा जो एक लास्ट ईयर मेरा एक बच्चा था वो छूट गया था, वो सबसे बड़ा पहला रिजल्ट था वो बाईस बीस बाईस महीने का होके छूट गया था।
हम्म ओके। हम्म बिल्कुल।
अभी मेरे पास जो है वो बीस बाईस महीने का एक बच्चा है महाराजा करके, एक चौदह महीने की बच्ची है शुभ लक्ष्मी करके, और एक है बॉक्सर करके जो लास्ट ईयर छूट गया था उसका सगा भाई है, तो वो छूट गया तो उसकी जेरोक्स कॉपी है, तो इसका नाम मैंने बॉक्सर रख दिया, तो वो है।
हम्म बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म
और दो और छोटी बच्चियाँ है, जो बॉक्सर है उसकी भी एक बहन भी आई है अभी, वो दो तीन महीने की आसपास की होगी वो।
बिल्कुल। हम्म
अभी मेरे पास ऐसे आठ है, अपने वीडियो में अपने पांच दिखाए उसके लिए।
बाकी सर जैसे बात करें देवनाग के रिजल्ट की, घोड़े में और बच्चों में क्या यानी कि देखने के लिए मिल रहा है यानी कि?
हाँ जी, वैसे तो बोले प्रदीप भाई ज़मीन आसमान का फ़र्क है।
हम्म
घोड़ा जिसको स्ट्रक्चर चाहिए वो तो उसको देखते ही पागल हो जाएगा, मगर स्ट्रक्चर विद कंफर्मेशन जो ब्रीडिंग में दे रहा है, जो लोग मांग रहे हैं आज।
हम्म हम्म बिल्कुल।
वैसे दो, दो टाइप के घोड़े रहते हैं प्रदीप भाई, जैसे कि एक शो विनर शो क्वालिटी के, और एक ब्रीडर ब्रीड जो करे वो।
हम्म बिल्कुल। हम्म बिल्कुल।
अभी रहता क्या है कि एक्चुअली प्राइस ब्रीड जो ब्रीड अच्छा करता है ना उसकी होनी चाहिए, मगर अपने घोड़ों मार्केट में उल्टा चल रहा है कि शो क्वालिटी सब मांग रहे हैं।
हम्म बिल्कुल।
अभी शो क्वालिटी शो भी जीते ऑल इंडिया के सब, और ब्रीड भी अच्छा करे तो वो तो सोने पे सुहागा हो गया।
बिल्कुल।
वो ऐसे रेयर घोड़े हैं।
हम्म
पर ये वो जो जिसको जो भी लोग देखने आते हैं, वो जो घोड़े को देखते हैं फिर सामने उसको रिजल्ट दिखाते हैं तो वो बोलते हैं कि ये सर चौंक जाते बहुत कि कैसे हो होता है।
हम्म थोड़ा सा चौंक जाता होगा। हम्म बिल्कुल।
पर मैं इस बारे में मान रहा हूँ कि मैं लक्की हूँ तो मेरे वहाँ अच्छे उसके रिज़ल्ट आते,
मैंने तो कल ही खुद देखा, मैंने पहले घोड़े को देखा, तो मैंने भाई को पूछा, जब कभी कभार क्या होता है कि घोड़ा कान पूरे जोड़ता है, पर जब वीडियो बनाते हैं तो घोड़ा हल्का सा कान में गैप दे जाता है।
गैप दे ज़्यादा।
तो मैंने भाई को पूछा, मैंने भाई कान पूरे जोड़ता है कि इतने ही जोड़ता है? क्या बोला भाई इतने ही जोड़ता है। फिर भाई एकदम बोले भाई इसके बच्चे आप देखोगे ना सबके कुंदीदार कान आते हैं। तो मेरे को लगा भाई ऐसे ही बोल रहा होगा, एक दो बच्चे आए होंगे।
सही है। हाँ हाँ।
बाद में मैंने देखा यार, मैंने ये तो सारे बच्चे मैंने कि कुंदीदार कान वाले।
आठ में से छः बच्चे कुंडीदार कान वाले हैं।
तो ये बताओ, मेरे को लगता है कि ब्रीड में कितना सुधारा होगा
बहुत बहुत मतलब बहुत सुधार है।
भाई सर, इसमें कितना परसेंट रोल घोड़े का और कितना परसेंट रोल घोड़ियों का मानते हो आप?
साइंटिफिकली प्रदीप भाई देखे तो फिफ्टी फिफ्टी होना चाहिए, जैसे ह्यूमन में रहता है।
हम्म बिल्कुल।
और घोड़ियों में ऐसे कहते हैं कि आगे सौ साल तक, कोई बोलते हैं सात साल तक आगे ले जाते हैं उन्हीं पेडिग्री, पिछली पेडिग्री में, कुछ बोलते हैं सौ साल तक, पर अपने सात साल पकड़े, सात साल तक घोड़ी उसकी पेडिग्री में ले जाते, घोड़ा उसकी भी ले जा सकता है।
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो मतलब साइंटिफिकली जो है तो फिफ्टी फिफ्टी रहता है, मगर कहीं ले जाए घोड़ी उस पर ले जाए तो घोड़ी का रोल ज़्यादा हो जाए, घोड़ा उस पर ले जाए तो घोड़े का रोल ज़्यादा हो जाए।
हम्म हम्म
मगर चाहिए डेफिनेटली एक घोड़ा कभी कुछ नहीं कर सकता है, माँ भी अच्छी होनी चाहिए, वो पक्का है। तो मतलब कि दोनों का रोल मेरे हिसाब से मैं बोलता हूँ कि फिफ्टी फिफ्टी है।
तो सर आपने जैसे पचास बच्चे ब्रीड करे, छह साल में कहाँ से ढूंढ के लाए इतनी घोड़ियाँ?
और हाँ जी सर, अभी जैसे तो ज़्यादातर तो मैंने राजस्थान जालोर और बनासकांठा से ही घोड़ियाँ ली है पाँच छः साल पहले।
पाँच छः साल पहले ही। हम्म
तो मैं बस वही घूमता था, और तब तो हम जब आए तो हमको इतना ही मालूम था कि यही घोड़ियाँ मिलती है, तो वही जाके लेके आते थे।
हम्म हम्म
और खान भी था राजस्थान पहले इसकी, तो वहाँ से लेके आए।
हम्म तो पहले के रेट में सर और आज के रेट में कितना फर्क है?
दस प्रदीप भाई दस गुना फ़र्क है।
आप जो घोड़ी वहां से मानने चलो एक लाख की लेके आए होगे, आज उस घोड़ी की क्या कीमत है?
हाँ, इस मिनिमम टेन लैक्स की होगी।
दस लाख की
पाँच लाख तो पकड़ के ही चलो, पाँच गुना तो नॉर्मल का, जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बच्चे उसके तो मेरे ये देवनाग के अभी मेरे पास मांगा गया, मेरा देवनाग अभी बीस दिन पहले ही मांगा गया, तो मैं जितने में लाया था उससे बीस गुने पैसे में मांगा गया है।
हो ही गए। हाँ हाँ ओके।
हाँ, बच्चा नहीं, अपने होम ब्रीड करना है प्रदीप भाई, सब बेचने के लिए मैं मैं पहले ब्रीड करूंगा, वो ऐसा ही घोड़ा घर पे पैदा करूंगा, उसके बाद इसको सोचेंगे कि बेचे कि ना बेचे।
तो दिया क्यों नहीं सर? नहीं सर, जैसे लोग आते हैं, जैसे आज भी नए लोग आते हैं, उनका कैसा रहता है कि आते ही भाई साहब अपनी दुकान में गल्ला चालू हो जाए।
हाँ जी
आप क्यों इतना छह साल का इंतजार कर रहे हो? आने दो ना, जो जो जा रहा जाने दो।
प्रदीप भाई, मैंने पहले भी आपको बोला कि ये फील्ड में जिसको आना है उसको धैर्य रखना ही पड़ेगा।
हम्म हम्म
तुरंत लेना है तो कभी आप लकी होगे तो शायद मिल भी जाए,
हम्म
पर ऐसा हर एक के साथ नहीं होता है।
हम्म
तो वेट एंड वॉच तो करना ही पड़ेगा, वरना ये फील्ड में आने का कोई काम ही नहीं है।
बाकी सर जैसे हम लोगों को जो बच्चे दिखा रहे हैं देवनाग के, तो अभी भी देने का मानस बनाए कि नहीं बनाए है?
हाँ जी,
अभी भी नहीं दोगे?
नहीं अभी भी नहीं देंगे। मैं मतलब कि कोई अच्छा बायर आएगा, बच्चियाँ मैं नहीं सेल करूँगा, मेरे फार्म पे जितनी बच्चियाँ होम ब्रीड है वो कभी नहीं सेल करूँगा।
हम्म अच्छा, बच्चे नहीं दोगे?
नहीं, बच्चियाँ नहीं दूंगा, उससे मैं आगे ब्रीड करूँगा। अपग्रेड करना है ना भाई, छः साल में जो करा उससे अप जाना है, तो उसी से मैं ब्रीड करूँगा।
हम्म हम्म
बच्चे सोचेंगे अच्छे, वो उनको पसंद आएंगे और मेरे को भी मन बनेगा तो एक आध दे दे भी देगा।
भाई सर जब आपने छः साल पहले एक घोड़ा मार्केट में आए होगे, जब सोचा होगा कि भाई चलो घोड़ा मार्केट में आए, तो जो चीज़ उस टाइम पे सोची थी वो सारी चीज़ों पे यानी कि खरे उतरे कि नहीं उतरे?
हाँ जी सर, हाँ जी भाई, सच में खरे उतरे भाई।
खरे उतरे?
वेट एंड वॉच जो भी करेगा वो खरे उतर खरा उतरेगा उतरेगा उतरेगा, वैसा मे, मेरी गारंटी है। और मेरा ऊपर वाले के मैं उससे ज़्यादा खरा उतरा हूँ, जो सोचा था उससे ऊपर वाले ने मेरे को ज़्यादा दे दिया है।
हम्म हम्म
पर एक बात है कि प्रदीप भाई, मैं आज तक जितने भी घोड़े रखे हैं तो मैं दिल से खिलाता हूँ, ऐसे कैलकुलेशन मार के नहीं, मगर ये फील्ड में आते हैं तो रिटर्न तो लेना है, क्योंकि घर से कितना खिलाओगे, तो ऐसा नहीं है कि रिटर्न नहीं लेना है, मगर रिटर्न लेना था और दिल से खिलाया तो जो घोड़े का आशीर्वाद रहता है, जो आप एक बार सोच लेते हो कभी घोड़ी ला के मैं इसको लाख में ला के पाँच लाख में बेच दूँ तो वो नहीं, वो नहीं होगा।
बिल्कुल। हम्म
वो कभी लकीली आपको कोई घोड़ी भाव से मिल गई और हो जाए तो हो जाए। मगर सिंपल आपको बताऊँ तो इसका कैलकुलेशन कि आप पाँच लाख की घोड़ी लाए, अच्छे घोड़े से ब्रीड कराई, एक डेढ़ साल में आपके पास बच्चा आएगा, समझो कि आपने पाँच लाख में बेच दिया तो घोड़ी तो आपकी फ्री हो गई।
हम्म बिल्कुल।
अभी आप जितने लक्की हो घोड़ी और आपका जो लेख लिखा हुआ है, तो जितने साल तक घोड़ी आपके वहाँ रहेगी तो वो बच्चा देगी हर साल एक, हर साल नहीं तो डेढ़ साल में एक दी, तो इसमें लॉस कहाँ पर है आप देख लो।
हम्म बिल्कुल। बिल्कुल। वो तो पर यह है कि अपना जो दिमाग है और जो अपना मन है वो उसकी सेवा के प्रति समर्पित होना चाहिए।
हाँ जी,
मेरे को लगता है फल तभी मिलेगा।
वो हाँ तभी मिलेगा,
अगर दिमाग में ये सेट है ना कि यार इसका आएगा और पाँच लाख में बेचूंगा, फिर मैं अल्टो कार लेके आऊंगा कि स्विफ्ट डिजायर लेके आऊंगा, तो मेरे को लगता है कि भगवान सोचेगा ये मतलब से सेवा कर रहा।
सही है, क्योंकि ये भी ये घोड़ा देवरूप है तो सब जानते और बोलते और मानते भी है।
बिल्कुल।
तो देवरूप को प्योर प्रोफेशनली आप लोगे तो वो आपको रिटर्न नहीं देगा।
हम्म बिल्कुल।
ये मे, ये मेरा भी एक्सपीरियंस है खुद, क्योंकि मेरे पास जो मैंने सोचा था उससे ज़्यादा मेरे को जो रिटर्न मिला है, तो मैं पर्सनली ऐसा मानता हूँ कि मैंने जो दिल से खिल उनकी सेवा करी उसका रिटर्न है मेरे पास।
हम्म हम्म आज जो अपने पास में इतने बच्चे खड़े हैं।
अपने हाँ जितने बच्चे हैं तो ये फ़ील्ड में आते हैं तो अपने मगज तो दौड़ाना पड़ता है, जैसे कि समझो कि घोड़े में क्या मार्किंग है, घोड़ी में क्या मार्किंग है, किस घोड़े से क्या मिला है, पट्टा नहीं है तो पट्टा है, वो सब तो इंसान करता ही है। मगर दिल से जिस घोड़े को आप खिलाओगे तो वो बच्चा देगा, उसके साथ उसके आशीर्वाद भी आपके साथ आएँगे। और आशीर्वाद के साथ आया हुआ बच्चा आपको डेफिनेटली मुनाफा करेगा करेगा करेगा।
बिल्कुल। मेरे को लगता है आपके पास में जो नॉलेज है, पचास साठ बच्चे आपने पैदा कर दिए, तो मेरे को लगता है कि आपके नॉलेज पर डाउट करना बनता ही नहीं है।
हाँ जी भाई,
एक बच्चा पैदा करे तो उस पर डाउट बन सकता है, साठ बच्चे पैदा करना मेरे को लगता है कि हँसी मजाक नहीं है।
ये तो प्रदीप भाई मेरा एक्सपीरियंस मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ।
और आपका ये प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है ना, कोई ऐसा नहीं है कि सुना सुना एक्सपीरियंस हो।
प्रैक्टिकल एक्स हाँ सही है, प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ।
बिल्कुल।
कोई उस पर यकीन करे ना करे उससे मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। पर अपने ऐसा मानते हैं कि मेरे को जितना मालूम, क्योंकि जब मैं फील्ड में आया तो जिन लोगों को मैंने गुरु बनाया, कुछ जिसको मानते थे कि इसको ज्ञान है, तो उन लोगों ने कुछ नहीं बताया था।
हम्म हम्म। कुछ नहीं बताया होगा। हम्म हम्म।
तो मेरे को, और उसका मेरे को लॉस पड़ा है, लॉस भी पड़ा है, ऐसा नहीं है कि नहीं पड़ा है।
बिल्कुल। हम्म
तो पर्सनली मैं ऐसा मानता हूँ, कोई नया बंदा है या कोई भी एक्स वाई जेड मेरे को पूछे, जैसे मैं आपकी वीडियो देखता रहता हूँ तो आप पूछते हो भाई घोड़ा इतना अच्छा है तो क्या खिलाते हो, तो एक ही आंसर मिलता है, कुछ नहीं, हाँ बस मूंगफली का नीरा या बस सादा ये वो।
हम्म हम्म हम्म। मूंगफली का नीरा। बिल्कुल।
मैं हिंदुस्तान का फीड खिलाता हूँ पूरे फार्म में, और हिंदुस्तान फीड है हमारे अहमदाबाद से मिलता है, उसकी फैक्ट्री है जामनगर में है, तो मैं वो खिलाता हूँ।
अच्छा, हिंदुस्तान का। बिल्कुल। हम्म हम्म
और नए बंदे आते हैं उसको मैं बोलता हूँ कि ये जो रेडीमेड फीड आता है, लोग बोलते हैं कि वो नहीं खिलाना चाहिए, मैं बोलता हूँ वो खिलाना चाहिए।
हम्म
जैसे कि आप अभी वो भाई सनी भाई का फीड आया है अभी, अश्वा फीड, तो क्यों खिलाना चाहिए वो मैं समझा देता हूँ।
अश्व फीड। हम्म
मैं उनके एजेंट नहीं हूँ, मगर क्यों खिलाना चाहिए बता देता हूँ कि नए बंदे को मालूम नहीं रहेगा कब कितना खिलाना है, उनसे लोगे तो वो आपको बता देंगे।
हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म
उसमें जो मिनरल विटामिन जितना भी आपको खिलाना घोड़े को चाहिए वो घोड़ा खुद उसमें से सब मिक्स ही आता है, तो वो खिलाने से आपको सीधा जो घोड़े को चाहिए वो पूरा मिल जाता है।
हम्म बिल्कुल। हम्म
तो जैसे कि मेरे पास अस्सी घोड़े हैं तो मैं वो बाजरी और जौ वो खिलाने जाऊँ तो मैं पूरा दिन उसी में जाएगा, बनाते रहा, सुबह से बनाऊँ शाम तक खिलाऊँ तब तक शाम का टाइम हो जाएगा।
बनाते ही रहोगे।
और ये ये फिर रेडीमेड फीड है तो जो मैं दस मिनट में मेरे अस्सी घोड़ों का फीडिंग हो जाता है।
बिल्कुल।
तो मतलब कि आप खिलाओ नहीं, ऐसा नहीं है इसमें कई लोग बोलते हैं मेरे को इसमें स्टीरोइड और ये है वो है ऐसा है, तो ऐसा नहीं होता है, क्योंकि कोई भी फीड होता है तो जो घोड़े को चाहिए उसमें सब में, क्योंकि हम लोग, मैं दो ढाई साल से खिला रहा हूँ, नहीं कुछ भी नहीं लगा।
आप कितने साल से खिला रहे हो सर? कोई लगा कभी ऐसा?
उससे पहले मेरे को जो प्रॉब्लम थी ऊपर से उससे सॉल्व हो गई, सॉल्व हो गई जो प्रॉब्लम वो देसी फीड में थी।
हम्म अच्छा, सॉल्व हो गई। बाकी नए लोगों के लिए तो फीड वरदान है, शुरुआत में जब उनको कोई जानकारी न दे,
वह एक शुरुआत में हाँ, अब उनको फिर बारह महीने हो जाए और उनका एक्सपीरियंस हो जाए और वो बदले, हाँ वो बदले तो कोई बात नहीं है।
उसके बाद में फिर दो आप अपने घर की।
मगर ये जो बोलते हैं कि जो अच्छे अच्छे लोग बोलते हैं कि भाई मैं तो यही खिलाता हूँ, वो सब झूठ बोलते हैं। क्योंकि इसमें भी क्या रहता है, घोड़े मार्केट में प्रदीप भाई रहती है तो कंपटीशन आपके आपके पास घोड़ा है, मेरे पास घोड़ा है, मेरा घोड़ा अच्छा दिख रहा है, आप मेरे से, मेरे सामने रहोगे, मेरे फार्म पे बैठोगे तो बड़ी बड़ी बातों करोगे, जैसे ही गाड़ी में बैठोगे तो कुछ ना कुछ वो रहेगा।
बिल्कुल सही, बिल्कुल हकीकत कह रहे हो। हाँ।
तो मैं तो सीधा बोलता, मैं अपने, मैं यही सोच के इस घोड़े मार्केट में आया हूँ कि मैं घोड़े में से जो खाऊंगा या कमाऊंगा वो मेरा नसीब का होगा।
बिल्कुल।
आपका, आप आप जो काम कर रहे हो तो आप मेहनत कर रहे हो तो आपका नसीब का आप खाओगे, मेरा कुछ लेके जाने वाले नहीं हो।
बिल्कुल। बिल्कुल।
आपने मेरी वीडियो बनाई तो उसकी जो फीस होती है वो मेरे को देनी ही पड़ेगी।
बिल्कुल।
तो ऐसा ही घोड़ों में भी है कि जो जिसका मैंने मैं अस्सी घोड़े को खिलाता हूँ उसके पीछे मेहनत भी रहती है खाली
हम्म। भाई उसकी जो मेहनत है, उसका खिलाने का खर्चा, उसको पाल पोस का इतना बड़ा करा, उसकी फीस बराबर देनी पड़ेगी।
तो उसका रिटर्न तो मेरे को मिलेगा ही मिलेगा समझो।
बिल्कुल।
पर दिल नए बंदे को यही बोलना चाहता हूँ, घोड़ा लो, रात में कमा लोगे वो सब छोड़ दो, चार पाँच साल वेट करो तो आप कमाओगे ही कमाओगे, अब मिनिमम चार साल, क्योंकि आपकी घोड़ियाँ घर बच्चे देंगी एक साल, आप सब जो आज आए घोड़ी लाए, घोड़े को ब्रीड कराइए, एक एक डेढ़ साल में बच्चा देगी, मान गई तो एक साल में तुरंत ग्यारह महीने में देगी, वो बच्चा दो साल का होगा तो किसी को समझ में आएगा क्या है।
हाँ हाँ। चार साल तो कम से कम इंतजार करो। बिल्कुल। हम्म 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 बिल्कुल।
अभी बच्चा आपके पास जन्मा तो अभी जो पुराने ब्रीडर्स है उनको मालूम है कि ये क्या बनेगा, वो गैस ज़्यादा कर लेते हैं, मतलब हंड्रेड परसेंट नहीं तो हाँ, पर नए बंदे को तो ये गैस होगा नहीं, तो वो बड़ा करेगा तभी उसको मालूम पड़ेगा क्या निकलेगा क्या निकला।
एक्सपीरियंस ज़्यादा है उनका। हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
तो उसके लिए वेट एंड वॉच करना बहुत ज़रूरी है फील्ड में।
चलो सर, आपने मेरे को लगता है कि नए लोगों के हिसाब से इतनी सारी इस वीडियो के अंदर बातें बताई है कि अगर नया आदमी समझे तो उनके लिए काम की है, और रातों रात करोड़पति बनना हो तो फिर कोई सब सारी बातें उसके लिए ज्ञान की है।
ज्ञान की है, सही है।
बाकी भाई इस देवनाग की भी भाई कवरिंग चालू है, डेढ़ लाख रुपए सर ने इसकी फीस रखी है। तो कोई भी भाई अगर अपनी घोड़ी कवर करवाना चाहता है तो स्क्रीन पर नंबर चल रहा होगा, तो आप सर से कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी भाई हम आपको अगले पार्टों के अंदर तीन पार्ट में बनाने वाला हूँ। देखो सारंग के कोई ज़्यादा फोटो वीडियो या कोई जानकारी नहीं है, तो मैं कोशिश करूँगा सर के पास से जब से सारंग आया और गया जब तक का पूरा इतिहास हम सर से जानने की कोशिश करेंगे अगले पार्टों के अंदर। तो जो पार्ट अभी आपने देखे हैं इससे बहुत बेहतरीन अगले पार्ट होने वाले हैं, तो आप इस सीरीज के अंदर बने रहिएगा और पूरी कंप्लीट सीरीज देखिएगा। Okay sir, thank you.
Okay.